श्रोतागण, welcome to YourPodcast with Raj.
<laughs> हमें खुद नहीं पता। और हम लोग मतलब यही कोशिश कर रहे हैं कि सब लोग जल्द से जल्द वैक्सीनेट हो जाए और फिर हम लोग जा पाए, रिक्वेस्ट कर पाए कि यार बुलाइए हमें।
तो S R F T I, F T I अभी दोनों हॉल्ट पे।
होल्ड पे।
ओके, um, Shekhar Kapoor साहब FTII के president, if I am not wrong,
हम्म। ये president, chairman.
Chairman, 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 सभापति।
हम्म।
ग्रेट। तो कैसा experience रहा to work under the genius? I mean to learn from the genius, because मुझे पता है कि दो तीन इंडक्शन प्रोग्राम्स हो गए हैं and he has come and talk to you, all of you new induct candidates, जितने भी लोग सिलेक्ट हुए हैं फ्रॉम ऑल डिपार्टमेंट्स, राइट?
hmm.
सारे के सारे डिपार्टमेंट्स से। सो कैसा experience रहा और उनसे क्या सीखने मिला?
बहुत ही कम बातें हुई हमारी, मतलब इंटरेक्शन काफ़ी तीन या चार बार ही हुआ है अभी तक। और मैं वही वेट कर रहा हूँ कि कैंपस पे जब जाए तब मैं पर्सनली बात करूँ उनसे। पर जितने भी इंटरेक्शंस हुए ना, उन्होंने बहुत ही अच्छी बातें कही हैं, क्योंकि मतलब सिर्फ सिर्फ ऐसा नहीं कि फिल्मों के ऊपर का है, लाइफ के ऊपर काफ़ी अच्छा का है कि किस तरह हमें नॉलेज बटोरते रहना चाहिए, मतलब बिना अ, कोई प्रेजुडिस के, मतलब लोग वो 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 वो, वो बात काफ़ी अच्छी लगी। और अरे ये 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 कहा कि सब मतलब अपना माइंड ओपन रखिए, वैसा मतलब ऐसा ऐसा नहीं कि आप एक चीज़ लेकर उसमें ही आप नॉलेज लेते जा रहे हैं। जैसे कि उन्होंने वीआर का एग्जांपल लिया, वो खुद अभी वीआर फिल्म्स के तरफ अभी नॉलेज लेना उन्होंने शुरू किया है। तो कुछ इस तरह का है, मतलब मतलब सब तरह से नॉलेज लें आप, ऐसा बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और
ओके, एनी गेस्ट लेक्चर्स कोई आए हैं like FTII alumni who are the greats of today, जो आज के टाइम पे दिग्गज कलाकार हैं, टेक्नीशियंस हैं। फॉर एग्जांपल श्रीराम राघवन साहब FTII ग्रेजुएट है।
हाँ। हम्म।
मैंने रिसेंटली Raman Raghav के ऊपर में डॉक्यूमेंट्री बनाई थी, तब shout out to you and shout out to Shri Shri Ram Raghavan साहब।
<laughs>
You discussed with him, तुमने उनको बोला कि मेरा एक दोस्त है जिसने Raman Raghav के ऊपर डॉक्यूमेंट्री बनाई है। सो ये जो गेस्ट लेक्चर्स हो रहे हैं, लाइक आई आई नो कि Manoj Bajpayee sir has come, I follow the FTII official page on Instagram, तो मैं ये देखते रहता हूँ, तेरी भी फोटो उसमें आती रहती है, काफ़ी अच्छा लगता है।
हाँ। हाँ। हम्म।
सो, uh, ये experience कैसा रहा to you know to have the legends, the greats right in front of you through a virtual screen?
हाँ। हाँ।
वो अपना ज्ञान दे रहे हैं, अपना अनुभव आपसे शेयर कर रहे हैं, अपनी स्टोरीज आपको बता रहे हैं, तो क्या सीखने मिलता है और एक क्या नज़रिया डेवलप होता है?
मैं ऐसा चुप रहता हूँ, पता है मुझे हिम्मत नहीं होती कि मैं अपना माइक ऑन करूँ और सवाल पूछूँ। तो मैं मतलब ऐसा शांत बैठ के सुन रहा था और जितने भी लोग आए उन्होंने सिर्फ मतलब उनमें सिर्फ मुझे एक चीज़ दिखी कि उन्हें उन्होंने कितना भी बड़ा काम किया है और हमारे लिए वो बहुत बड़ा है और उनके लिए बस वो एक अपना मतलब एक धर्म है, धर्म है उनके लिए वो वैसा मतलब उस तरह की वो वो चीज़ है, मतलब वो सिर्फ उनका कर्तव्य ऐसे निभाते जा रहे हैं वो वैसा, ऐसा नहीं कि आ, कुछ बड़ा काम कर लिया तो उसका घमंड आ गया।
हम्म। प्रोजेक्ट अच्छा धर्म है।
तो वो वो चीज़ें मैंने सब में कांस्टेंट देखी है और वो वो बहुत ही सीखने लायक चीज़ मुझे लगी कि आप कोई भी काम करो, मतलब फिल्म इंडस्ट्री में या लाइफ में कोई भी काम करो और सिर्फ उस नज़रिए से देखो कि आप सोसाइटी में क्या बदलाव ला रहे हैं और आप आप उस चीज़ का घमंड मत करो। अगर आप बदलाव ला रहे हो तो उस चीज़ का घमंड मत करो कि मैंने बदलाव लाया है करके। और ये फिल्म मेकर्स में फिल्म मेकर्स में बहुत ये अच्छी चीज़ देखने को मिलती है और वो सभी जितने भी गेस्ट आए हैं ना, उनकी बातें सुनकर यही लगा कि इन्होंने फिल्म से दुनिया चेंज कर दी है।
वो धर्म है।
दुनिया नहीं पर अगर इंडिया भी चेंज किया या माइंडसेट चेंज किए लोगों के, ये बहुत बड़ी बात है।
That is enough बहुत बड़ी बात है। एग्जैक्टली बेस्ट एडवाइस किस गेस्ट से मिला और वो क्या था?
<laughs> अच्छा, मुझे एक्शन फिल्म्स बहुत पसंद है, ओके, और वायलेंस और वो सब ऑफ कोर्स पसंद ही है, टेरेंटिनो, हम हम दोनों तो <laughs> we will come to that.
Tarantino, we'll come to Tarantino, we'll come to Scorsese, we'll come to De Niro, but hold on for the advice.
तो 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 मैंने श्रीराम राघवन सर से पूछा कि सर आप वायलेंस दिखाते हैं तो तो कै, कै, कैसे दिखाना चाहिए वायलेंस, मतलब कितना दिखाए कितना ना दिखाए।
Yeah, go ahead.
तो उन्होंने सिर्फ एक पॉइंट बोला कि वायलेंस जो है ना बहुत सिनेमैटिक है, तो सिनेमैटिक बनाने के लिए उसको पर्पसफुल बना, वायलेंस को पर्पस पर्पस दे दो। क्या पर्पस है गोली मारने का, क्या पर्पस है? या अगर बदलापुर की बात करें तो उसका स्टार्टिंग का ही सीन, अच्छा स्पॉयलर्स दे रहा हूँ पर स्टार्टिंग का ही जो सीन है जब वो कार जैकिंग हो रही है उसकी, और जब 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 वो बच्चा गिर जाता है तो वो, वो सब पर्पसफुल होना चाहिए। एक एक दर्दनाक जो कुछ हादसा हो रहा है उसे पर्पस दे, तो वो मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि आज तक <laughs> मैंने जो स्टूडेंट फिल्म्स बनाई है ना उसमें बस ऐसे ही मतलब टाइम पास के लिए ऐसे लोगों को मारा है, खून वून <laughs> बेमर्जी ऐसा।
बेमर्जी।
तो तब तब जाके पता चला कि जब आप वायलेंस भी सोच रहे हैं या एक्शन सोच रहे हैं तो पर्पस होना चाहिए। जैसे कि मिशन इम्पॉसिबल है, ये ए, ए, ऐसी एक्शन फिल्म और कोई क्यों नहीं हमें पसंद आती, मतलब कोई और मिशन इम्पॉसिबल इतनी पसंद क्यों आती है? क्योंकि अ, अगर मिशन इम्पॉसिबल 4 है उसमें ब्रैड बर्ड ने कितना पर्पसफुल एक्शन दिखाया है जब वो बुर्ज खलीफा पे चढ़ता है और जब
ये एक्शन director का नाम तू बोल रहा है?
नहीं नहीं director का नाम बोल रहा हूँ मैं, फिल्म के director का नाम है ब्रैड बर्ड।
director का नाम, सॉरी। <laughs> ओके।
<laughs> सो तो उसमें एक शॉट है कि वो पता है वो उसके ग्लव्स रहते हैं वो बंद होने आते हैं और वो वो तो भी चढ़ लेता है, ओके कि ठीक है अरे ये बिगड़ा हुआ नहीं है ऐसा उसका कुछ हुआ रहेगा, चढ़ना चालू करता है फट करके वो बंद हो रहा था और वो वो क्यों हम लोग ने प, प, हाँ वही तो पहले ही हम लोग ने एस्टेब्लिश कर दिया कि कुछ हो सकता है, पर उसका मतलब उसका गोल है, उसका मिशन है, वो कंप्लीट करना पड़ेगा, पर हम लोग ने एक्शन पर्पस उसका एस्टेब्लिश कर दिया पहले ही कि कुछ तो हो सकता है ग्लव्स के साथ, but he he will still complete his mission, right?
हाँ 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 हाँ। या करता है हाँ। और हम लोग भी एक सडन शॉक में जाते हैं एज अ व्यूअर, हम लोग हम लोग भी ऐसे दचक जाते हैं। या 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 मैं सिर्फ अपने श्रोतागणों को, to my listeners, I just want to say this one thing कि uh, हम सब जानते हैं कि Raman Raghav 2.0 पिक्चर ये बनी, uh, अनुराग कश्यप उसके director थे, Vasan Bala and Anurag Kashyap co wrote it, and obviously the great Nawazuddin Siddiqui portrayed that character, but वो जीवनी पे आधारित नहीं था, वो बायोग्राफिकल नहीं था, करेक्ट?
हम्म hmm
वो Raman Raghav प्ले नहीं कर रहे थे, he was a different character and he was inspired by Raman Raghav.
हाँ।
लेकिन पूरे हिंदुस्तान में अगर पहली बार सीरियल किलर के टॉपिक को किसी ने छेड़ा और फिल्म फॉर्मेट में किसी भी प्रकार से कोई फिल्म बनाई which was a documentary film, वो श्रीराम राघवन साहब ने बनाई थी। When he was just a student, I guess कि पास्ड आउट थे, रिसेंटली पास्ड आउट हुए थे, और उन्होंने Raman Raghav के बारे में पढ़ा था बिकॉज अराउंड 1994 या 1995 he died in a jail after committing 40 plus murders.
हम्म हम्म
He died in I think of some kidney failure, उसकी किडनी फेल हो गई थी, इतनी आसान मौत मरा वो। He was a case of schizo, he was a case of, uh, schizophrenia, mental illness, बीमारी।
oh
तो वो उनको चीज़ वो भाग गई और उन्होंने उसके ऊपर में पिक्चर बनाई। एंड जैसा दिगंत ने कहा पर्पस, तो वो उन्होंने, तो वो जब पिक्चर बनाना शुरू कर रहे थे तो उनका पर्पस सही नहीं था। उनको ऐसा लगता था कि Raman Raghav is the killer, और ये कैरेक्टर निभाया था, क्या नाम है उनका, सर का क्या नाम है यार, मैं कैसे भूल सकता हूँ, रघु,
हम्म रघुवीर यादव।
रघुवीर यादव साहब, छे, how can I forget, रघुवीर यादव साहब इंडिया से सबसे ज़्यादा ऑस्कर एंट्रीज उन्हीं की फिल्म्स को गई है, तो वो थे Raman Raghav हिंदुस्तान के पहले। लेकिन फिर, अ, श्रीराम राघवन ने वो पर्सनल साइकेट्रिस्ट से जाके बात की जिन्होंने रमन को इंटरव्यू किया था, और उन्होंने बोला कि you are looking at Raman very differently, very wrong, wrongfully in fact, गलत नजरिए से देख रहे हो, he was a mental patient, तो उसको वैसे देखो।
hmm
So I think that's where the purpose comes in, और फिर वही एक्शन सीन्स या फिर जो भी एक सीन की इंटेंसिटी डेवलप होती है, तो that's, I guess that's the, that's how it comes and that's where it comes from, right?
ये हाँ, वही उन्होंने भी यही कहा था। और कॉमेडी बात क्या है कि कॉमेडी ये हुआ कि उन्होंने फिल्म तो बना दी है पर वो हमें दिखा नहीं पाए क्योंकि उनके पास है ही नहीं।
उन्हीं के पास नहीं है,
<laughs> उन्होंने बोला कि उन्होंने बोला कि FTII के आर्काइव्स में रखी है वो।
आर्काइव्स में रखी हुई है, कह रहे आर्काइव्स में रखी है।
<laughs> वही
और मुझे तो लगता है वो वीसीआर फॉर्मेट में होगा,
क्या पता,
वीसीआर में होगा या फिर रील्स में होगा,
हो सकता है, हो सकता
है ना? तीस एम एम वाली जो थी रील्स होंगी उसमें होगा वो।
है। हाँ।
वाह यार,
तो ये कितने, ये भी ब्यूटीफुल बात है ना कि देखो एक फिल्म में का नज़रिया एक जो आसपास के लोग हैं वो इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। जैसे कि साइकेट्रिस्ट अगर वो नहीं बोले होते हैं तो तो शायद वो फिल्म उस तरह से नहीं बन पाती, राइट?
हाँ।
तो बहुत बहुत अच्छी चीज़ है कि फिल्म मेकर लोगों से जुड़ा हुआ है, लो, लोगों की वजह से वो फिल्म्स बना रहे।
एंड रियली यार कितने ग्रेट्स हैं ना FTII से। विधु विनोद चोपड़ा साहब, he is from FTII है, उनकी शॉर्ट फिल्म को ऑस्कर के लिए नॉमिनेशन मिला था।
हाँ। वो भी
वो उन्होंने बहुत Podcast पे वो कहानी बताई कि वो कैसे ऑस्कर गए, कैसे उन्होंने टिकट बनाई, कैसे उन्होंने पैसे जोड़े और वहाँ जाके जोडी फोस्टर के साथ में और फ्रांसिस फोर्ड कपोला के साथ में क्या क्या किस्से हुए।
हाँ। राइट।
सुन लेना काफ़ी Podcast में उनके, उनकी बायोग्राफी में भी उन्होंने लिखा है।
हम्म, सुना सुना है।
हाँ यार, सो हिस्ट्री तो है यार, इतिहास तो है FTII का, वो तो है।
हम्म,
एंड हाँ, and it feels beautiful no to be a part of this organisation,
हाँ हाँ। पर अभी वो जो फील आएगा वो तब आएगा जब मैं कैंपस पर पहुंचूंगा।
like a legacy.
अभी तो बस ऐसा हो रहा है कि बस पढ़ रहे थे, अभी तो लेक्चर्स भी होल्ड पे, तो अभी बस वही है। तो वो फीलिंग तभी आएगी मुझे, त-, तभी मैं अच्छे से एक्सप्रेस कर पाऊंगा तुम्हें कि क्या है फीलिंग।
<laughs> बिल, बिल्कुल आएगी यार, and you deserve that feeling and I be the most happiest person जिस जिस दिन भी तू कैंपस में जाके अपना पहला लेक्चर अटेंड करेगा। एंड I know कि first of all let me tell all of you, Digant has been the most sincere, most honest, very hard working and truly genuine and passionate to his art form that he wants to learn, nurture, get want to get really skilled at और उससे कुछ फ़र्क लाना चाहता है खुद के अंदर, समाज के अंदर। और मैंने जितने भी एडजेक्टिव्स बोले सिर्फ फेंकने के लिए या बोलने के लिए नहीं बोले, I really mean this because मैं उसके साथ में रहा हूँ। हमने कॉलेज के तीन साल साथ में बिताए हैं।
Thank you यार, thank you
Digant लिखता भी है, परफॉर्म भी करता है, एक्टर भी है, मोनोलॉग्स बहुत अच्छे लिखता है। दो तीन हमारे प्लेज इसने डायरेक्ट किए थे, नुक्कड़ नाटक, वन एक्ट, बहुत सारी चीज़ें हमने साथ में की है, बहुत सारे फिल्म्स बनाए हैं और आ, हम हमने हमारा म्यूजिक वीडियो पहला बनाया है।
बहुत। म्यूजिक वीडियो बनाया है यार। <laughs> वही।
<laughs> मैं यहाँ पर प्रमोशन करता हूँ अपने रैप सॉन्ग का, म्यूजिक वीडियो का। Cinematography and visuals by Digant Surti, rap and lyrics by Raj Srivastava featuring Kimaya Salunkhe and music by T R S and Romanix. हम लोगों ने मस्त एक गाना बनाया था, उसका म्यूजिक वीडियो दिगंत ने बनाया। और दिगंत नहीं होता, I let me take this opportunity to say this, अगर दिगंत नहीं होता तो वो वीडियो कभी नहीं बनता, because हम दो ही बंदे थे जो सेट पे भी थे, जो स्पॉट बॉयज थे, जो कॉस्ट्यूम चेंज के लिए जिम्मेदार थे, हर चीज़ के लिए जिम्मेदार थे।
हाँ।
दिगंत अपना
पूरा प्री प्रोडक्शन भी हम लोग ने किया शूट भी हम लोग ने किया एडिटिंग में भी साथ पे बैठे हम लोग।
हाँ। साथ में बैठे छत्तीस घंटा बैठे लगातार।
वही। हाँ।
दिगंत कैमरा का इक्विपमेंट भारी भारी पकड़ता था ट्राईपॉड डीएसएलआर ये सब वो सब और मैं बैग में पीछे कैसा खाना पीछे बैग में पूरे के पूरे कपड़े सर पे टोपी।
और
और जहाँ जगह मिली रास्ते की साइड में या फिर कोई लोकेशन अच्छा लगा बलार्ड स्टेट बॉम्बे में कहीं पे सीएसटी चर्च गेट रुक के वहीं कपड़े बदल के खा पी के तैयार और शॉट दे रहे हैं।
हाँ ये ये लाइन लेते ये लाइन लेते यहाँ पे।
ये लाइन लेते ये लाइन लेते
<laughs> पर ये देख इसमें भी कितना मतलब अपना वो हो गया फिलोसफी कि अपना जो जो म्यूज़िक वीडियो है उसका टैगलाइन है सपने देखने चाहिए।
देखने चाहिए।
<laughs> और हम लोग उससे हम लोग का स्टार्ट कर रहे हैं मतलब काम हम लोग उससे स्टार्ट कर रहे हैं।
या
हमारा जो सपना है उससे स्टार्ट कर रहे हैं।
you एग्जैक्टली और अपन लोगों ने तेरे को याद है we started from where we started from Dhobi Ghat Prabha Devi station साढ़े नौ बजे मिले थे आई थिंक साढ़े नौ या ग्यारह बजे मिले थे।
हाँ। राइट हाँ।
प्रभा देवी से हम लोग गए सिर्फ़ एक सिंगल शॉट लेने के लिए दो या तीन सेकंड का प्रभा महालक्ष्मी महालक्ष्मी से हाजी अली और हाजी अली से फिर हम लोग गए बांद्रा।
हाँ। बांद्रा गए थे।
हाँ बांद्रा गए। स्टेशन गए पहले अपन प्रभा देवी स्टेशन गए फिर वहाँ से बांद्रा गए फिर बांद्रा में जाके शाहरुख के घर के सामने में शूट किए।
हाँ।
आ, वो क्या है अंदर में?
मन्नत ना?
नहीं मन्नत तो है लेकिन वो उधर पे क्या है वो एम्फी थिएटर जहाँ पे है।
हाँ।
Band stand Bandra band stand band stand वहाँ पे गए।
band stand band stand हम्म हम्म।
मज़ेदार था यार। दो दिन के अंदर अंदर में भी कवर्ड एवरीथिंग
बहुत। एवरीथिंग पूरा मुंबई यार ऐसा सिर्फ़ सिर्फ़ नॉर्थ मुंबई रह गया।
दो दिन के अंदर अंदर में। पूरा मुंबई।
पर हम लोग ने वो भी मतलब
<laughs> नॉर्थ मुंबई रह गया। उसके लिए गाना बड़ा करना पड़ता ना।
हाँ भाई। पर देख ना वैसा वैसा मतलब ऐसा बोले तो बेसिकली अपना वो भी हो गया क्योंकि मेरे घर पे भी शूट हुआ है राइट तो हो गया।
हाँ घर पे भी शूट हुआ है। घर पे भी शूट हुआ है। और हमें ना मुझे आज भी याद है कि लास्ट का कोरस का टाइम था कोरस का पार्ट था तो उसको ना ड्रीमी सीक्वेंस बनाना था।
हम्म।
तो अब उसको ड्रीमी सीक्वेंस कैसे बनाए? हमारे पास में तो सेट नहीं है या हमारे पास में ऐसी लाइट्स नहीं है या फिर कैसे वो पेपर्स नहीं है जो लगते हैं लाइट के सामने में। तो दिगंत अप्लाइड एन आइडिया दिगंत ने दिमाग की बत्ती चलाया और दिगंत ने अपने कैमरे की लेंस के सामने में वैसलीन एक छोटी सी उंगली में हल्का सा लेके उसके सामने थोड़ा सा मल दिया।
सॉफ्ट लाइटिंग कैसे करें? वही।
और जब उसे शूट हुआ और जो आउटपुट आया वो आप जाके वीडियो में देख सकते हो। ड्रीमी सीक्वेंस का भी बाप लग रहा हो। तो ऐसे ऐसे जुगाड़ किए हुए हैं।
अरे वो सब वो सब YouTube से <laughs> कुछ भी ट्यूटोरियल्स वैसे बहुत मिलते तो।
शाउट आउट टू YouTube हाँ shout out to YouTube shout out to Wikipedia shout out to
हाँ हाँ टीचर्स डे पे टीचर्स डे पे हैप्पी टीचर्स डे उसको विश करता हूँ मैं।
<laughs> YouTube YouTube great comment हाँ actually great comment teacher for everyone and anyone man really
YouTube हाँ। हम्म।
या हम लोगों का मतलब ये सारी चीज़ें हम लोग करते रहते थे। The beginning is you know it has a lot of past into it बहुत इतिहास है। बहुत दिन है और बहुत साथ में you know we have spent lot of days and nights काम करते हुए प्रोजेक्ट्स बनाते हुए। अगर दिगंत का लैपटॉप नहीं होता तो मैं तो वैसे भी एक डिग्री पास नहीं करता। बिकॉज़ दिगंत ने मेरी मैक्सिमम मैक्सिमम मतलब क्या ऑलमोस्ट सभी प्रोजेक्ट्स में मेरी मदद की है। मेरे सारे प्रोजेक्ट्स उसी के लैपटॉप पे बनते थे। मैं घर पे रहा हूँ, दादी दादाजी के साथ में रहा हूँ।
पर पता है हम लोग को नहीं आता था वो, वो सॉफ्टवेयर, वो सब साथ में मिलके सीखे एक्चुअली।
एग्जैक्टली तूने सिखाया मैं <laughs> तूने सिखाया।
वही। <laughs> मुझे, अरे मुझे खुद नहीं आता था रे वो सब हम लोग देख के।
अब जाके I started to learn Adobe Premiere Pro and everything या दिगंत के घर पे रुका हूँ, खाना खाया हूँ व्हाट नॉट क्विंटन टैरेंटिनो और डी नीरो हमारे इतने फेवरेट सब्जेक्ट्स हैं ना। अगर कोई डी नीरो को पहचानता है, जानता है, पसंद करता है तो वो ऑटोमेटिकली बाय डिफ़ॉल्ट हमारे गुड बुक्स में आ जाता है कि ये अच्छा आदमी है अच्छा इंसान है।
हाँ।
ये बढ़िया लड़की है यार, ये डी नीरो देखती है, पसंद करती है।
<laughs> वो तिग्मांशु, तिग्मांशु धुलिया सर ने बोला है ना, अरे ये तो अच्छा, ये रॉबर्ट डी नीरो को चाहता है, अरे ये तो अच्छा आदमी है।
ये अच्छा आदमी है। <laughs> सही है।
<laughs> वो,
Okay, so speaking about De Niro and Martin Scorsese, of course, the legends, the genius, the visionaries, and once in a lifetime.
hmm.
FTII में वैसा फ्लेवर या वैसा एक्सपेक्टेशन है सीखने लायक, या फिर वहाँ पे जो टीचर्स होंगे, मेंटोर्स होंगे, क्या लगता है कि वैसे लेवल ऑफ फिल्म मेकिंग की तरफ अप्रोच करेंगे, कंसिडरिंग क्योंकि बॉलीवुड का अभी भी एक रवैया है, एक स्टाइल है फिल्म्स बनाने का, इवन दो बहुत चेंजेस आए हैं, बहुत नए नए फिल्म मेकर्स आ रहे हैं with very different and unique vision, जो इंटरनेशनल सिनेमा की पॉपुलैरिटी को और कंटेंट के लेवल को मैच करता है, एंड इनफैक्ट कहीं ना कहीं एट पार भी होता है, बेटर भी होता है वो स्टैंडर्ड को।
बिल्कुल। और ये FTII के जितने भी पास आउट हैं, जो सीनियर्स है, जो एल्यूमिनाई है, उन्होंने कुछ ना कुछ नया किया है दुनिया में।
एग्जैक्टली।
और ये बड़ी बात है। ये, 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 ये हॉलीवुड तो हम ऐ-, ऐसा नहीं कह सकते कि हॉलीवुड वो स्टैंडर्ड है, ओ, ओ, उसका, उसका लेकर हमें चलना है।
हाँ
तो अगर हम लोग देखेंगे तो उससे भी कई गुना ज़्यादा रियलिस्टिक फिल्म्स हम लोग ने बनाई है जो हॉलीवुड में। अगर, अ, ब्लैक लाइव्स मैटर पे कुछ फिल्म्स, अ, अ, हेलो, हाँ, ब्लैक लाइव्स मैटर पे कोई फि-, फिल्म्स, अ, अगर, अ, बन जाए वो रियलिस्टिक है, पर हम लोग ने ऑलरेडी काफ़ी सालों पहले से ही वो, वो जो, अ, रियलिस्टिक फिल्म्स का जो, अ, जो ट्रेंड है <laughs> वो हम लोग ने बहुत ही पैरेलल, हाँ
हाँ, अभी आ गया। जिसको parallel सिनेमा बोला जाता था एटीज़ में हिंदी हिंदी इंडस्ट्री में, या
पता नहीं उसे पैरेलल क्यों कहते हैं, क्योंकि <laughs> मैं, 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 मैं नहीं चाहता कि उसे पैरेलल, मतलब अगर मैं कोई आर्ट से फिल्म बनाऊँ और उसे अगर, अ, पीवीआर या आइनॉक्स जैसे थिएटर में अगर जगह ना मिले और तो तो कोई बात नहीं हुई ना। तो मैं वही चाहता हूँ कि आर्ट फिल्म्स जो हैं, पैरेलल सिनेमा भी हैं, उन वो वो लो, लोगों तक पहुँचे। और वो कई बार ऐसा हुआ है कि वो कुछ जो फिल्म्स हैं जो तुम बोल रहे हो रॉबर्ट डे नीरो का जो लेवल है उससे भी कई गुना ज़्यादा हो सकता है कि ऑफ कोर्स है ऑलरेडी, हो सकता है नहीं है ऑलरेडी, और वो लोगों तक पहुंच नहीं पा रहा।
Yeah.
वो एक बड़ी दिक्कत है, डिस्ट्रीब्यूशन की बहुत बड़ी दिक्कत है, क्योंकि लोगों को पैसे नहीं मिल रहे ऐसे फिल्म्स बनाकर, इसलिए लोग कमर्शियल सिनेमा की ओर जा रहे हैं ये सब छोड़कर।
Yeah. Because at the end of the day, it's just another business. It's a movie business.
चलिए कमर्शियल सिनेमा वो भी वर्ड बोलना गलत है, क्योंकि हर हर सिनेमा कमर्शियल है, राइट, उसमें पैसे इन्वॉल्व है।
पैसे इन्वॉल्व है।
ये बोलूँगा ये रियलिस्टिक फिल्म या आर्ट से फिल्म के अलावा लोग काफ़ी एंटरटेनमेंट बिजनेस की तरफ ज़्यादा जा रहे हैं वैसा, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन नहीं मिल रहा है लोगों को।
Yeah. एग्जैक्टली मतलब जैसे एटीज़ की अगर बात करें सो लेजेंड्स लाइक ओम पुरी साहब नसीरुद्दीन शाह साहब and Smita Patil ma'am all these greats and in fact Shabana Azmi ji ये लोग वो थे जो फ्लैग बेयरर्स थे इस टाइप की सिनेमा का जिसकी स्क्रिप्ट जिसका म्यूज़िक जिसके डायलॉग्स जिसकी स्टोरी जिसकी सेटिंग वो रियलिटी से रूबरू करवाती थी लोगों को।
hmm.
और वो सिर्फ बड़े शहरों में रहने वाले एक खूबसूरत से हीरो और हीरोइन के बीच की लव स्टोरी नहीं हुआ करती थी या कुछ गुंडे होते थे ऐसी नहीं हुआ करती थी वो लोगों के ऊपर पिक्चर होती थी।
बिल्कुल।
ऐसे लोग जो आपके और मेरे जैसे दिखते हैं जो गाँवों और कस्बों में रहते हैं जो किसान होते हैं या कहीं पे कोई लेबर यूनियन होता है। जैसे अर्ध सत्य कितनी सारी पिक्चर्स हैं उस टाइम के हिसाब से। तो वो वाला जो एरा है कि to merge content with commercials वो अब आ रहा है कहीं। विथ
और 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 सिर्फ मुझे नहीं लगता कि वो तभी भी था, एटीज़ के ज़माने से भी काफ़ी पहले गुरुदत्त सर हैं, तो वो वो वो, वो उन्होंने भी वो लाया है।
Guru Dutt एग्जैक्टली या
और FTII के जो ग्रेजुएट्स हैं जैसे कि केतन मेहता है वैसा, तो उन्होंने भी उनकी फिल्म्स में ये काफ़ी अच्छा ये लाया है कि वो वो काफ़ी रियलिस्टिक भी होती हैं और काफ़ी मतलब हम लोग रियलिटी मतलब किसे कहेंगे, वो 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 भी एक पॉइंट है ना कि मतलब <laughs> ये जो, जो वही वही सो तो वही और
हम्म हम्म हम्म। Reality is is a perspective yeah reality is reality is a perspective yeah.
जाने भी दो यारो की बात करो यार, तो उसमें, उसमें कहा रि-, मतलब रियलिस्टिक है करप्शन और उ-, वो सारी चीज़ें हैं, पर वो काफ़ी अनरियलिस्टिक है ना, पर वो सारी भी फिल्म्स बनी है वैसा, मतलब ऐसा।
हाँ बनी है। जहाँ पर you know I heard this line from Vidhu Vinod Chopra sir, उन्होंने एक बार बोला था कि उनको किसी, अ, उनके मेंटोर ने कहा था कि good films make bad money and bad films make good money, so you try and make sure कि you make good films that make good money.
hmm.
तो आई थिंक वो टाइम अब आया है कि very good films are actually making good money.
हाँ। Right.
All right, ठीक है, मतलब हम लोग थोड़ा सा डेविएट हो गए टॉपिक को, मतलब एटीज़ को कंपेयर कर रहे हैं अभी के टाइम से एंड ऑल दोज एक्टर्स जिन्होंने उस टाइम पे ये जिम्मा उठाया और जो फाइनली अब जाके आया है। एंड आई थिंक ये रेवोल्यूशन कहीं ना कहीं 1998 में सत्या के कारण भी आया था। सत्या ने बहुत बड़ा एक हैमर मारा था इंडस्ट्री के छाती पे कि ऐसी फिल्म्स और ऐसे एक्टर्स के लिए भी जगह है और बननी चाहिए। So cheers to that. But then हाँ, मैं वही कह रहा हूँ कि FTII में क्या रवैया है, क्या अप्रोच है कि, अ, जैसे मेन स्ट्रीम बॉलीवुड में फिल्म्स बनती है वैसे बनाने वाले लोग भी है या वैसे बनाना चाहते हैं, या फिर रियली कुछ ऐसा सिनेमा बनाना चाहते हैं जो स्टैंड आउट हो।
एक्चुअली वो हम अभी ऐसा मतलब बोल नहीं सकते कि किस प्रकार की मेंटालिटी है लोगों की, कि सभी, सभी अलग-अलग तरह के मेंटल स्टेट से आते हैं, मतलब सभी का, अ, नज़रिया अलग है फिल्म देखने का।
या
तो अगर मैं पर्सनल बात करूँ तो मुझे ऐसी कोई फिल्म बनानी है जो काफ़ी अनरियलिस्टिक हो, मतलब वो एकदम काफ़ी ऐसा ना हो कि रियलिज्म के चलते लोग, अ, काफ़ी डिप्रेस हो जाए। और अनरियलिज्म के फिल्म में मैं बहुत ही रियलिस्टिक सब्जेक्ट लेकर कुछ, अ, अलग बना दूँ, वो पर्सनल मेरा वो चॉइस है। और ऐसे कई लोग FTII में हैं जो कुछ, अ, इस तरह का करना चाहते हैं कि रियलिस्टिक फिल्म भी बनाना चाहते हैं, और कई लोग ऐसे भी हैं जो कमर्शियल सिनेमा बनाकर कुछ बहुत अच्छा मैसेज देना चाहते हैं, स्टैंड आउट होना चाहते हैं। जैसे कि राजकुमार हिरानी सर है, वो थ्री इडियट्स, मतलब वो, वो फिल्म कमर्शियल सक्सेसफुल है और कमर्शियली सक्सेसफुल है, और देखने जाए तो कितना अच्छा उसका, अ, मतलब क्रिटिकल, अ, वही मतलब उसका मैसेज भी कितना अच्छा है और कितनी रियलिस्टिक फिल्म है वो।
क्रिटिकल अक्लेम भी बहुत खूबसूरत है। बट देन जैसे इंडस्ट्री में यू नो, अ, इतिहास गवाह है कि डेविड धवन साहब की फिल्म्स बहुत चलती है, and if I am not wrong, in fact I think David Dhawan sir was also student of FTII in the editing department.
हाँ, yes Yes yes.
या तो वो अगर वहाँ से वो experience लेके बॉलीवुड में आके you know he started making those hit formulas, hit formula movies Govinda को लेके, and all, and the way that he makes the movies even today, you know mass entertaining, masala films, chill out movies, लोगों को ये भी देखना पसंद है।
hmm,
For example Rohit Shetty sir, वो भी फिल्म्स बनाते हैं, they earn millions in what not like कितना मज़ा आता है। And people enjoy those movies वो भी एक तरीका है, वो भी एक रवैया है बनाने का picture that's also style so I think वो भी कोई ना कहीं FTII के स्टूडेंट्स या फिर S R F T I या फिर कहीं पर भी कोई फिल्म या सिनेमा स्टूडेंट्स होंगे, वो ये भी experience लेके आगे बढ़ सकते हैं।
राइट बढ़ सकते हैं, ऑफकोर्स बढ़ सकते हैं। और मतलब ज़रूरी नहीं है कि आप ऐ-, ऐसी फिल्में बनाओ जो बहुत ही सोसाइटी के लिए काफ़ी डिप्रेसिंग हो, ये रियलिटी को ऐसा समझा कर आप दिखा रहे हैं, ऐसा ज़-, ज़रूरी नहीं है कि सभी इस तरह की फिल्में बनाएं।
हम्म।
और, और वो हमें बहुत सारे फिल्म मेकर्स में दिख रहा है। और एक्चुअली डेविड धवन सर, मतलब शायद उन्होंने ऐसा कहा था कि मैं अगर, अ, इस तरह की फिल्में नहीं बनाऊंगा तो शायद मेरे पास खाने के लिए पैसे ही नहीं होंगे।
या because लोग भी शायद उनसे वही एक्सपेक्ट करते हैं।
अगर वही नहीं, नहीं मतलब लोगों का नहीं है, अभी ये रियलिटी है फिल्म इंडस्ट्री की। अगर आप, अ, उस तरह की फिल्में नहीं बना रहे तो, अ, आपको बिकेगी नहीं भाई, वो पॉइंट है।
बिकेगी नहीं। सही बात। ऑल राइट पता है मेरे को और क्या लग रहा है इसमें?
हम्म।
साउथ का सिनेमा। साउथ का cinema Telugu all time blockbuster Baahubali.
हाँ।
Tamil cinema अपना ही एक स्टाइल है, अपनी एक लेगेसी है, ग्रेट्स है उसमें। कमल हासन साहब, रजनीकांत साहब, so many greats. Prabhudeva sir is from there, Rahman, music, dance, everything you can you know say.
hmm.
And so many great actresses. Gemini Ganesan साहब का मतलब वहाँ पे लेगेसी है। And then there Malayalam cinema जो जिसको एक बेंचमार्क माना जाता है आज के टाइम पे in terms of scripts, in terms of originality. Malayalam cinema की बात हर कोई कर रहा है।
राइट।
And then there is this Kannada cinema जो अपने आप में स्टैंड आउट है। तो वहाँ पर चार रीजन्स की फिल्म्स है और चारों रीजन्स का अपना अपना एक अलग फ्लेवर है। सो, हिंदुस्तान में एक्चुअली कितनी कैपेसिटी है to make different kinds of films, है ना? लाइक अलग अलग रीजन से, अलग अलग हिस्सों से अलग अलग कहानियाँ आ सकती है, अलग अलग तरीकों से जो स्क्रीन पर दिखे, जिसमें डिफरेंट कलर्स हो, डिफरेंट एनर्जीज हो।
बहुत।
जैसे लोग कंपेयर करते हैं कभी कभी हॉलीवुड को लेके, I don't think कि ये जो हॉलीवुड को एक बेंचमार्क बना के सारी चीज़ें उससे ही कंपेयर करनी चाहिए कि वहाँ पर तो ऐसा बनता है, हमारे यहाँ पर ऐसा बनता है वगैरह वगैरह। Because मुझे ऐसा लगता है कि you know एक एरा ऐसा आया था कि जहाँ पर हम लोग सिर्फ हॉलीवुड की फिल्में बना रहे थे और उन्हीं की टाइप की फिल्मों को एक्सपेक्ट कर रहे थे कि यहाँ पर बने, और वो ज़रूरी नहीं है।
हम्म।
कोरिया में इतनी अच्छी पिक्चर्स बनती है, जैसे जब ऑस्कर जीता for the movie, what movie was that,
और ये कौन से साल में?
this latest Oscar, the first Korean movie to win the Oscar, Parasite.
Okay, Parasite, Bong Joon Ho.
उसने यही बोला ना कि you can be explored and and you know you can be introduced to a whole lot of great deal of movies, it just you know a barrier of one subtitle.
तो एग्जैक्टली, मतलब मूवीज की कोई परिभाषा नहीं है या भाषा नहीं है, जैसे you said it's a common language.
हाँ। हम्म। शायद इ-, इसी की वजह से FTII हर कोने से ले रहे हैं, अ, स्टूडेंट्स को, ताकि, ताकि लोग एक्सप्लोर कर पाए खुद को यहाँ पर आकर, हर, हर, हर तरह के रीजन के कल्चर्स को जान पाए।
या
क्योंकि मैं भी लोगों से इंटरेक्ट कर रहा हूँ, अ, मेरे फ्रेंड्स के साथ, तो उन्होंने जो फिल्म्स देखी है वो मेरे से अलग है, तो मैं और, और चीज़ें सीख रहा हूँ उससे। तो अब, अब कोई दूसरे रीजन वाला, अ, मुझे कुछ बताएगा उस रीजन के बारे में, तो मेरा भी नॉलेज बढ़ रहा है। तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात। तो शायद हमारे अंदर बहुत कैपेसिटी है कि हम लोग रीजनल फिल्म्स को बहुत ही अगर अच्छा दर्जा दें, लोग अगर देखने जाए तो काफ़ी डेवलपमेंट हो सकता है। पर वो, वो हो नहीं रहा क्योंकि मैंने कहा ना कि लोग समझ नहीं रहे हैं, और अब, अब जाकर लोग समझ रहे हैं थोड़ा-थोड़ा।
थोड़ा थोड़ा।
अब लो, लो, लोगों ने देखना स्टार्ट किया है रीजनल सिनेमा।
एक्चुअली प्रॉब्लम वही आ जाती है ना जब हम उनको टैग ही दे देते हैं regional films, regional cinema, rather than just films and just cinema,
हाँ वही, ऐसा भी बोल सकते हैं Indian cinema, न, मतलब बॉलीवुड रीजनल वो सब छोड़ के बोल सकते हैं Indian cinema है ये।
Indian cinema. सही बात है।
और फिर आप कुछ भी देख सकते हो जब आप टैग लगा देंगे Indian cinema, कुछ भी देख सकते वही
Kashmir to Kanyakumari, Gujarat to Bengal. Exactly.
एनी
And you know, speaking of Martin Scorsese, Martin Scorsese साहब को एक अवार्ड मिला, बहुत बड़ा फंक्शन था, डी नीरो साहब ने दिया उनको अवार्ड।
हम्म।
तो he said कि he got inspired by watching Satyajit Ray's films and he specifically named Pather Panchali.
हम्म। <laughs> हाँ, हाँ, हाँ।
मतलब जो खान है, सोने की खदान है, वो यहीं पे ही है, हमारे यहाँ ही है। And still we go over there, we talk about them.
हम्म।
मतलब it's good to talk about them, they are making quality cinema, they are making good work, they are doing good work, but just to follow them blindly is not a good thing to do, I guess.
या।
E T extra terrestrial जो स्टीवन स्पिलबर्ग ने वापस बनाई है, जिसका बाद में इंस्पायर्ड होके राकेश रोशन साहब ने कोई मिल गया बनाई। That was first written scripted और वो प्रोड्यूस होने वाला था बाय हॉलीवुड स्टूडियो जो सत्यजीत रे बनाने वाले थे, लेकिन वो कभी हुआ नहीं, वो प्रोजेक्ट शेल्व हो गया। You know about this?